मशूर पाउडर कंपनी जॉंसन एंड जॉंसन बेबी पाउडर की फेक्टरों पर आज छापे पड़ी सकते हैं कवरों के मताबिक अमेरिका में इस कंपनी के पाउडर में ऐसे केमिकल मिले थे जिससे कैंसल जैसी जानलेवा बिमारी हो सकती है इस रिपोर्ट के बाद मंगलबार को स्वास्ते मंद्राली ने बैठक की और देश भर में जॉंसन एंड जॉंसन के फेक्ट्रों के सैंपल जप्त करने का आदेश भी दिया जिया आपको बता दे अमेरिका कि इस दिग्गर्स फार्मा कंपनी के बेबी पाउडर में कैंसर कारक क्यामिकल एसबेस्टम होने का खुलासा हुआ है राइटर्स की एक इवेस्टिगेशन रिपोर्ट में दावा किया गया है कि कंपनी को भी इस बारे में लंबे समय से जानकारी नहीं थी रिपोर्ट की मुटाब एक साल 1931 से साल 2000 तक टेश्ट के दोरान बेबी पाउडर में कई बार एसबेस्टम मिला था हाला की रिपोर्ट में इस बात का भी दावा किया गया है कि जॉंसन एन जॉंसन के अधिकारियों को भी ये बात पता था कि ये बेबी पाउडर खतरनाक है तेकिन उन्होंने इसे छेपाई रखा हाला की कंपनी ने इस दावे को बीबुनाद बता कर इसे साजिस करार दिया है सुत्रों के वताबिक अभायत में ड्रग रगुलीटर के अधिकारी इस कंपनी के पाउडर सेंपल जब करेंगे इसके पाद इसकी जाच की जाएगी जॉंसन एन जॉंसन और विवादों का प्रूरा नाता रहा है तो वहीं 1982 में अमेरिका में इस कंपनी की ट्वाइलिन दावा से साथ लोग की जान चली गई थी वहीं 2008 में कई लोगों ने कंपनी के पादों पर बद्बू और मिलावट का आरूप लगाया था 2010 में कंपनी के वसिंग्डर प्लांट को बंद करना पड़ा 2013 में साइकोटिका दवा के गलत परचार में जॉंसन पर 220 करोड डॉलर क का जुर्माना लगा जॉंसन और जॉंसन की नौ मूर टीयर वाले बच्चों के सेंपू पर भी सवाल उठ चुकी है कि यूरर हैं डैक्स की रिपोर्ट